अपको जानकर हरानी होगी कि रामपुर्वा धरव अस्थल अतीत के पन्नों में दबा एक ऐसा धरव अस्थल है जिसे विश्वे को जितने भी अस्थमद पाए गए हैं उसमें से रामपूर्वा में एक मात्र अस्थल है जहां पे दो अस्थम्भ हमें देखनों के मिलते हैं एक अस्थम्भ जिसके ऊपर सेर की प्रतिमा और दूसरा अस्थम्भ जिसके ऊपर एक पैल की प्रतिमा स्थापित की गई थी आज मुझे बहुत जानकर दुख महसूस होता है कि आज ये दोनों पिलर्स के अस्तम्भों के उपर के जो उपरी दो हिस्से एक बुल कैपिटल और दूसरा लैंड कैपिटल इसे क्रमसह दिल्ली के राष्टपति भावन के अंदर एवं कोलकाता के इंडियन म्यूजम में कि रामपुर्वास्तिल के बारे में थोड़ा ओर डीटल में जाना जाए मैंने जब गुगल पे Um किया तो मैंने जो वहां पर पड़ा उसे देखकर मैं अश्चर्चकित हुआ हैरान हो गया अशंबित हो गया जानते हैं क्यों कि उसमें बुल कैपिटल के बारे में तो बहुत सारे चीज लिखे गये थे बखान कर दिये गये थे लेकिन कि लाइन कैपिटल सेर के जो प्रतिमा यहाँ पे मिली है उसके बारे में बहुत कम डिटल दी गई है बहुत कम जनकाई अश्चर्च हुआ कि असा क्यों है ऐसा यहां पे क्यों हो रहा है कि केवल बुल कैपिटल को बहुत ज़्यादा दिखाए गया है लेकिन लन टैपिटल ने पब्लिस किया एक अंग्रेजी एंकर ने कहा था कि रमपुर्वा था लैंड कैपिटल तोड़ दिया गया बहुत बुरी तरीके से उसको एक अस्थान से दूसरे अस्थान ले जाने के दोलानों से तोड़ दिया गया मुझे बहुत रुदन महसूस हुआ फ्रदय के अंदर कि एक इतने अतिहासिक धरोग रहतों कहीं और ले जाकर और सिफ्ट करके उसके साथ कितना दुर वेवार किया जा रहा है मैंने फॉरन उसके बारे में फेस्बूप पे कुछ आटकल्स लिखें लोगों ने बहुत सपोर्ट किया जिसके बाद से मैं रिच्छा हुई कि मैं यहाँ पे आकर एक यूटूब वीडियो के जरिए लोगों को इसके अतिहासिक महत्तों के बारे में रूबरू कराओं और कि यहाँ पे एक म्यूजय मस्थाबित किया जाए यह छोटे मोटे हट टाइप में जो केवल एक प्रोटेक्ट किया गया है इस तरह से काम नहीं चलेगा यहाँ पे एक म्यूजय मस्थाबित किया जाहिए समसे पहले मैं यह करना चाहूँगा कि राष्ट्रपती भवन में जो बुल कैपिटल रखी गई है इसे ऐसा कहा जाता है कि लंदन के अंदर कोई प्रोग्राम हो रहा था और उसमें बुल कैपिटल को यहाँ से वहाँ पे लेग जाए गया था दिखाने के लिए तो लंदन के सोख खतम हो जाने के उखान जब उसे यहाँ से लाया जा रहा था तो उसे रामपुरुवत अस्थर में नहीं बलकि दिल्ली में उसे राष्ट्रपती भवन के अंदर स्थापित कर दिया गया कि उसके बाद यहां के लायन कापिटल को इंडियन म्युजिएम के अंदर रखा गया ज安全 से दोड़ा गया कि मैं वहन सरकार ते ही मांब करता हूं कि हमारा जो लैंग कापिटल है और हमारा जा खुल कापिटल है उसने रमपूर्वा के औरीजनल स्थल क्लेशाय्च वह लोकेशन सरकारց करें ह backside कहुंा trzeba किम्ट के वारे में पहल नहीं कर रही है कि हमारा जो इतना 23 साल पुराना लब असोक के काल का जो अस्तल है जो पिलढ है जो अस्तंब है उसे भीधार सरकार क्यों नहीं यहां पे रिलोकेट कर रही है यहां के सन्डक शक मुझे बताया गया कि उनका नाम जोगिंदर माजी है उनकी है करने के लिए हर महीना किवल 6000 रुप्या की रासी गुमने आते हैं अगर वो टॉरिष्ट यहां पर आए तो उन लोगों केलिए उन लोगों का सेवा यह तत्पर उपसे कर पाए यहाँ पे गाट रूम की इतनी बड़ी कमी महसुस की जाती है दूसरा कि यहाँ के अगर मैं आपको दिखाऊ चावों तरफ से तो घेरा बंजी उतने अच्छी तरीके से नहीं की गई है जिससे अगर यहाँ चुकि यह जंगल एरिया है तराई छेत्र है यहाँ पे यह भी टीयार के अंतरगत बालमिकी नगर टाइल रिजर्व के अंतरगत आता है तो यहाँ पे सेर बाग इत्यादी कई जानवर कभी-कभी है तो तुरिश्ट को प्रोटेक्शन संरस्चन के लिए कि आपको नहीं लगता कि यहाँ पे अच्छे तरीके से घेराबंदी किया जाना चाहिए् Alles यहां पर लगार दिना चाहिए अच्छे तरीके से क्या पनेह लगता है कि यहां पे इस एक museum रहना चाहिए यहां पे इसल पट्टिकार रहना चाहिए जिसको देखके भी है पड़ सके हिसी श्मए का पर स्कल का आठीट में इंपोर्टेंस प्रेम क्या है महत्तों क्याहिए रहां पे असोग के बारे में बुद्ध के बारे में यह यह दूनों फीलाण यहां पर यहां पर यहां पे क्यों है मधाथ हूं कि आसे मुजियो के रूप में अगर तब्दिल कर दिया Tele等 है तो यहां पर जितने भी हिंदू धर्म के लोग जिने जो अशोक को देवन प्रिया दर्सी को बहुत प्यार करते हैं या फिर जितने भी बौदिष्ट है जो कि चाइना तिबत मयानमार स्रिलंका के अंदर रहते हैं उन्हें कि वो अगर यहां पर घूमने आएंगे तो वहा बनेगा तो आपर कितने लोग को रोजगार मिलेगा अब यहां सोचिए सरकार इस चीज के बारे में क्यों नहीं सोच रहें मैं उनसे प्रश्ण करना चाहता है और सबसे बड़ी बात कि हमारे जो लैंड क्यापिटल में मेरा जो में यहां पर मकसद है दो तीनी मकसद है इस इस वीडियो को बनाने का पहला मकसद कि यहां पे सरकार रोजगाह दूसरा मकसद कि हमारा लैंड कैपिटल हमारे बुल्ट कैपिटल जो है उन दोनु कैपिटल को यहां पे अस्थापित करें ताकि रोजगार का सीजन लोग ओभीशली बात यहां पे देखने आएंगे यहां पे जरूग घूमने जाएंगे आज बालमीकी नगर टाइवर रिजर्व मंगरहां रेंज के अंतरगत महज एक दिन के अंदर दो से तीन प्रेटन आते हैं लेकिन अगर यहां पे लोग घूमने आएंगे इस अत्यासिक अस्थाल को देश-देश की लोग भ्यमन करने आ अगर आज हम राजगीर में देखेंगे तो वहां पे किवल 500-600 रुप्या देकर टांगे वाला ऑगर आफ़व पांसे-600 रुपया दे दे तो वहां पूरे राजगीर के जितने भी प्राचीन धरवरस्तल हैं चाहे वह बिंबीसार का जेल हो चाहे वह बहुत सारी मुर्टी है जो मुझे अभी अच्छी तरीके से याद नहीं आ रहे बुद्ध के कुछ मूर्ती है जरा संध की मूर्तिया वहाँ पर है तो उनको किवल 500-600 रुपय में घुमा देता है तो आप जो सोचे कि अगर यहाँ पर इरिक्सा या आटो टैक्सी के माध्यम से या फिर कोई ऐसा बस चले परेटन के लिए टूरिष्ट के लिए जो पूरा भी टीया यहाँ पे दस किलमेटर यहां से दूर सुबत्रा स्थान गड़ी माई स्थान रामपूर्वा भीती हरवा सोफा मंदीर और भी कहीं स्थल है जो मैं भी भूल भा रहा हूं मंगरहां रेंज ऐसे बहुत से यहां पर पुरातत्तिक के इनका एतियातिक बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंस है तो लोग यहां पर घूमने आएंगे उनको असानी बहुत जा रहा हूं उनको सुविधा उपलवदी कराई जाए तो मैं इस वीडियो के मादम से भारत सरकार और बिहाद सरकार समया तूरिस्त हैं मत् rush गेराबंदी आए," यहां पर एक म्यूजियुम बनाये, तीसरा यहां पर एक बढ़ाए पधाते हैं , उनके रहने के लिए गारट रूम यहां पर बनाया जाए ज़ए